नमस्कार, welcome back to my channel DK English online class. देखिए दोस्तों, जो हमारी इंग्लिश होती है उसमें ग्रामर में सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट भाग होता है partsofspeech का। तो हम आज से partsofspeech का नॉलेज डेली लेंगे। तो आज के भाग में मैं आपको noun और noun के प्रकार के बारे में बताऊंगा। तो देखिएगा वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये जो noun होता है दोस्तों, noun मीन्स होता है संज्ञा। noun को हम हिंदी में संज्ञा कहते हैं। इसकी ट्रिक क्या होती है पहचानने की, मैं आपको मात्र दो सेकंड, दो सेकंड का एक सेकंड, सिर्फ एक सेकंड में आपको पता चल जाएगा कि noun को कैसे पहचाना जाता है। आप कहीं भी noun लिखा होगा, मात्र एक सेकंड देख कर बता देंगे कि ये noun है। तो देखिएगा, आपको छोटी क्लासों में तो बहुत बताया जाता है कि ये noun is the name of any person, place और थिंग, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, जब कोई चीज़ देखिए, वो ट्रिक ये है कि अगर कोई चीज़ जो आप चीज़ आंखों से देख रहे हैं, ठीक है, जो चीज़ जो चीज़ आप देखें देखें आप अपनी आंखें जब खोलते हैं तो आपके आंखों के सामने जो कुछ भी चीज़ दिखाई देती है वो सारा दोस्तों noun होता है। क्या होता है? noun होता है। इससे आसान तरीका आपको noun समझाने का बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ऐसी कोई चीज़ आप अपनी आंखों के सामने इस समय जो भी देख रहे हैं, आप कल्पना करके देखिए, आप मेरा वीडियो देख रहे हैं और उसको हट के आप देखिए अपने चारों तरफ, जो कुछ भी आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों वो सारा noun है। ठीक है, तो मैं आशा करता हूं कि आपको इतना मेरी बात समझ में आ गई होगी कि noun को हम कैसे जान पाते हैं कि noun क्या है। तो noun बहुत ही आसान तरीका है। अगर आप किसी चीज़ को देख लें, अगर जो चीज़ आपको दिखाई दे रही हो, जो चीज़ आप महसूस कर सकें, वही दोस्तों हमारा noun होता है। तो ये हमारा noun क्या होता है और इसको कैसे पहचाना जाता है, ये हमारा यहाँ से समाप्त होता है। तो दोस्तों noun के उदाहरण तो बहुत सारे हैं, जैसे किसी का नाम हो या कुछ भी हो, जैसे किसी स्थान का नाम हो या किसी गांव का नाम हो, शहर का नाम हो, वो हमारा सब क्या होता है, noun. तो कुछ मैं उदाहरण आपको यहाँ पर लिख दे रहा हूँ। जैसे मान लो किसी का नाम है, जैसे लिखा है यहाँ पे राम, तो किसी का भी नाम हो वो noun ही होता है। जैसे किसी शहर का नाम हो, चाहे कानपुर, लखनऊ, इलाहाबाद, दिल्ली, बनारस, कुछ भी हो, वो भी हमारा वही होता है। तो दोस्तों जैसे किसी वस्तु में आ जाए, जैसे बुक मैंने किताब, मेज, पेन, टेबल, कुर्सी, जो भी होता है दोस्तों, ये सब noun होता है। तो ये तो हमारा बेसिकली होगा, ये तो हमें सर ज़्यादातर सभी को पता होता है, तो ये तो बेसिक है, ये शायद आपको भी पता होगा। अब हम बात करते हैं noun के प्रकार के बारे में, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है हमारे लिए, kinds of noun. ये जो हमारा kinds of noun होता है, इसके बारे में अब हम चर्चा करेंगे। यही हमारा मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैप्टर है आज का। तो देखिएगा, मैं एक एक करके आपको बताऊंगा, बहुत अच्छे से नए तरीके से बताऊंगा, आपको समझना है। तो देखिएगा, सबसे पहला kinds of noun होता है हमारा Proper noun. क्या होता है दोस्तों? Proper noun. Proper noun को हिंदी में हम कहते हैं व्यक्तिवाचक। क्या कहते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा। ये इसका हिंदी अर्थ होता है noun का।
noun, Proper noun को हम हिंदी में व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। तो देखिए Proper noun की जो डेफिनेशन होती है दोस्तों वो होती है किसी विशेष किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम को Proper noun कहते हैं। ठीक है, जहाँ पर किसी वह noun जिसमें किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान का बोध हो रहा हो वही हमारा Proper noun होता है। तो Proper noun में दोस्तों परिभाषा इंपॉर्टेंस नहीं रखती है, मेन हमारा उसका उदाहरण जो है वो इम्पोर्टेंस रखता है, जो हमारा जैसे होता है। मतलब कहने का मेरे ये है कि अगर कोई सेंटेंस लिखा तो आपको पहचानना होगा कि उसमें noun कहाँ पर लिखा है, यही हमारा सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट भाग होता है noun का। तो देखिए अगर मैं कुछ चीज़ें लिखे दे रहा हूँ पहले कि noun में क्या क्या Proper noun में आता है। देखिए ये जो हमारे नाम होते हैं, नाम का मतलब होता है किसी का भी नाम हो, चाहे वो पुरुष का नाम हो या फिर किसी भी स्त्री का नाम हो, लड़की मतलब किसी भी पुरुष या लड़के का नाम मतलब हो या लड़की का नाम हो, तो वो सब हमारा Proper noun होता है। जैसे कह दिया जाए मीरा, जैसे कह दिया जाए रमा, जैसे कह दिया जाए रिया, जैसे कह दिया जाए श्याम, जैसे कह दिया जाए मोहन, जैसे कह दिया जाए दीपक। ठीक है, तो जैसे ये हमारे नाम है तो ये हमारे नाम है, पुरुष के भी नाम इस पे है, स्त्री के भी नाम है। तो हमारे ये जितने भी नाम होते हैं दोस्तों ये सब हमारे Proper noun होते हैं। कौन से नाम होते हैं? ये कौन सा noun होता है? Proper noun. किसी भी लड़की, ये देखो ये लड़कियों के नाम है हमारे, फिर यहाँ से ये देखो ये लड़कों के नाम हो गए। तो किसी भी लड़की का नाम हो, किसी भी लड़के का नाम हो, मतलब कहने का कोई भी पुरुष का नाम हो या कोई भी स्त्री का नाम हो, तो दोस्तों वो हमारा Proper noun कहलाता है। तो ये जितने भी दुनिया में नाम होते हैं दोस्तों वो सब Proper noun के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, तो इसका मैं एक एग्जाम्पल आपको बताऊंगा। जैसे लिखा है यहाँ पर राम प्लेज हॉकी। अब इसके इसमें कह दिया जाए कि बताइए इसमें noun आपको छांटना है, तो noun किसी का भी नाम हो तो वो तो noun है ही। अगर कह दिया जाए उस noun का प्रकार बताओ, तो ये देखिए हमारा राम क्या है यहाँ पर Proper noun है। तो ऐसे छांटने के लिए आपका पेपर में बहुत पूछा जाता है। तो ये तो हो गया नाम। देखिए Proper noun में बहुत सारी डिटेल है, आपको एक एक करके मैं समझाऊंगा। तो इतना तो आपको समझ में आ गया ही होगा कि अगर किसी पुरुष या स्त्री का नाम हो तो वो Proper noun होता है। अब देखिए हमारा आता है इसके बाद दिनों का नाम। दिनों का जो नाम होता है दोस्तों या फिर महीनों का नाम हो, किसी भी दिन, दिन हमारे कितने होते हैं? दिन हमारे होते हैं सेवन और महीने कितने होते हैं? ट्वेल्व। तो सात दिनों के नाम में और बारह महीनों के नाम में जो कोई भी नाम एक आ जाए, कोई भी नाम कहीं लिखा हो, तो दोस्तों वो हमारा क्या होता है? Proper noun ही होता है। तो बहुत अच्छे से ध्यान से समझिएगा, क्योंकि हम बेसिक रूल पढ़ रहे हैं grammar का, तो ये आना हमारे लिए बहुत ही अनिवार्य है। तो इससे हमें क्या पता चला कि जो दिनों के नाम होते हैं, जो महीनों के नाम होते हैं, वो भी हमारे Proper noun होते हैं। ठीक है, तो ये देखो हमारा दूसरा स्टेप हो गया Proper noun का कि दिनों के नाम तथा महीनों के नाम भी Proper noun होते हैं। अगला स्टेप देखते हैं इसी Proper noun में। और दोस्तों हमारे Proper noun में जो त्यौहार होते हैं, त्यौहार जैसे नहीं होते, त्योहारों के नाम, त्योहारों के जो नाम होते हैं दोस्तों, त्योहारों के नाम ये भी हमारे Proper noun होते हैं। जैसे कह दिया जाए होली, इसके बाद जैसे कह दिया जाए दीपावली, या फिर और भी बहुत सारे त्यौहार हैं हमारे, जैसे दशहरा हो गया, जैसे रक्षाबंधन हो गया। तो दोस्तों ये जो त्योहारों के नाम होते हैं ना, ये भी हमारे Proper noun होते हैं। तो त्योहारों के नाम भी हमारे क्या होते हैं, Proper noun होते हैं। कोई भी त्यौहार का नाम लिखा हो तो वो हमारा Proper noun ही कहलाता है। आगे अगला स्टेप देखते हैं हमारा, और Proper noun बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि Proper noun का यूज भी बहुत ज़्यादा है English grammar में। बेसिक grammar हो चाहे कोई भी लैंग्वेज grammar हो या इंटरव्यू grammar हो, इसमें Proper noun का बहुत ज़्यादा यूज है। तो इसको आप बहुत अच्छे से ध्यान रखेंगे कि क्या क्या आता है Proper noun में। इसके बाद देखिएगा हमारे जो देशों के नाम होते हैं, सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ जो हमारे दोस्तों, इसके बाद हमारे हो गए शहरों के नाम, देशों के नाम कमा शहरों के नाम जो होते हैं दोस्तों, वो भी हमारे Proper noun होते हैं। किसी भी गांव का नाम लिखा हो, गांव का नाम, वो भी Proper noun होता है। तो देशों में जैसे आ गया हमारा, जैसे मान लो इंडिया ही हमारा देश हो गया। शहरों में ले लो जैसे कानपुर, कानपुर हो गया। जैसे गांव में ले लो, गांव कोई भी ले लीजिए आप, गांव का नाम, जैसे गांव का नाम ले लीजिए, जैसे, जैसे ले लीजिए दिलावलपुर, जैसे ये देखिए ये एक गांव का नाम है, तो ये भी हो गया हमारा। तो देखिए किसी भी देश का नाम हो, किसी भी शहर का नाम हो, किसी भी गांव का नाम हो, तो वो भी हमारा दोस्तों Proper noun के अंतर्गत ही आता है। आगे देखते हैं और क्या आता है Proper noun में। Proper noun में दोस्तों ये जो हमारी नदियाँ होती हैं, नदियों के नाम, नदियों के नाम जो होते हैं दोस्तों वो भी हमारे Proper noun होते हैं। जैसे हमारा हो गया गंगा, जैसे हो गया हमारा यमुना, जैसे ये यमुना हो गया हमारा। तो ये जो हमारे नदियों के नाम होते हैं दोस्तों, ये भी हमारे क्या होते हैं, Proper noun होते हैं। ठीक है, तो देखिए बहुत सारा नॉलेज हमको मिल चुका है Proper noun के बारे में, क्या क्या आता है Proper noun में। तो इस चीज़ को आप लोग बहुत अच्छे से नोटिस करिएगा। और इसके बाद दोस्तों मैं अब आपको बताऊंगा कि Proper noun का और भी एक विशेष टिप क्या होता है। Proper noun का मतलब जो विशेष टिप्स है वो क्या है। Proper noun का ये जितने भी शब्द मैंने बताए, Proper noun का जो पहला अक्षर होता है दोस्तों वो हमेशा कैपिटल लेटर में ही बनाया जाता है। वो कहीं पर भी लिखा हो, Proper noun कहीं पर भी लिखा हो, उसका पहला अक्षर जो होगा दोस्तों वो हमेशा कैपिटल लेटर में भी होगा, कैपिटल लेटर में ही लिखा जाएगा। चाहे वो बीच में लिखा हो शब्द Proper noun का, चाहे स्टार्टिंग में लिखा हो या लास्ट में लिखा हो, उसका पहला अक्षर जो होता है वो हमेशा कैपिटल लेटर ही होता है। इस चीज़ का आप लोग बहुत अच्छे से नोटिस रखिएगा। और एक बात दूसरी, दूसरी टिप्स इसकी क्या है दोस्तों कि Proper noun जो होता है वो हमेशा एक वचन होता है, ये बहुवचन नहीं होता। Proper noun हमेशा singular होता है, एक वचन होता है, इसको बहुत अच्छे से नोटिस रखिएगा आप लोग। और इसके साथ हमेशा जो वर्ब आती है वो भी दोस्तों singular ही होती है, singular वर्ब का ही प्रयोग किया जाता है। इसके साथ जो भी मुख्य क्रिया यूज होगी या जो भी सहायक क्रिया यूज होगी, मतलब क्रिया जो भी यूज होगी दोस्तों वो हमेशा एक वचन की होगी, क्योंकि ये एक वचन होता है Proper noun, इस वजह इसके साथ में जो सहायक क्रिया मुख्य क्रिया यूज होती हैं वो भी हमारी एक वचन के रूप में ही प्रयोग की जाती हैं। तो दोस्तों हमारा ये Proper noun बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। आशा करता हूँ कि आपको बहुत अच्छी जानकारी Proper noun के बारे में मिल चुकी होगी। अगर मिल गई है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अब देखते हैं अगला स्टेप हमारा जो noun का है। पहला प्रकार तो हमारा हो गया। अगला हमारा है common noun. अगला देखिएगा दोस्तों हमारा स्टेप है common noun. दूसरा जो भाग है हमारा noun का वो है common noun. common noun को दोस्तों हम हिंदी में जातिवाचक बोलते हैं, जातिवाचक संज्ञा। इसका मतलब दोस्तों ये होता है कि वह संज्ञा जिसमें किसी एक ही व्यक्तियों या वस्तुओं के जाति का बोध हो रहा हो, जाति का, जाति का बोध हो रहा हो। इसमें देखो मैं बिल्कुल आपको बहुत ही अच्छी एक ट्रिक बता दूं जिससे आप पहचान जाएंगे कि common noun कहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए इसमें होता क्या है, जब कोई एक ऐसी चीज़ लिखी हो जिसकी अनंत अनंतता हो इस संसार में, मतलब ऐसी चीज़ जिसको हम गिन ना सकते हो, वो हमारा common noun में आता है। जैसे मतलब कि ऐसी कोई भी चीज़ हो जिनको हम असंख्य हो, बिल्कुल गिन ही ना सकें। जैसे पुरुष, जैसे ले लिया हमने, जैसे मान लो बॉय शब्द ले लिया, बॉय माने होता है दोस्तों लड़का। तो देखो लड़का की एक जात होती है, ऐसी ऐसी चीज़ें हों दुनिया में, ऐसी कौन सी चीज़ है जिसकी जात नहीं है। तो जिस जिस चीज़ की जाति हो और उसको हम गिन ना सकते हो कि वो लोग कितने हैं, तो वही दोस्तों हमारा common noun होता है, संख्या उसकी निर्धारित ना हो। तो जैसे बॉय माने लड़का, तो दोस्तों हमें पता तो है नहीं ना कि पूरी दुनिया में, तो हम ये गिन सकते हैं कि भारत में कितने लड़के हैं, लेकिन पूरी दुनिया में कितने लड़के हैं ये नहीं गिना जा सकता है। जैसे मान लो गर्ल माने लड़की हो गया हमारा दोस्तों, तो हम लड़कियों को भी नहीं गिन सकते पूरी दुनिया, पूरी दुनिया की मैं बात कर रहा हूँ, पूरे वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में ऐसी चीज़ जिसको हम ना गिन सके वही हमारा common noun होता है। जैसे मान लो बुक माने हो गया किताब हो गया दोस्तों हमारा, जैसे हमारा बुक मीन्स हो गया क्या किताब, तो ये भी हमारा common noun है। जैसे मान लो और भी बहुत सारी चीज़ें, जैसे मान लो हमारा पेन हो गया, तो ये भी देखो पेन मैंने पेन भी होता है, कलम भी इसको बोल सकते हैं। जैसे मान लो हमारा हो गया टेबल, टेबल मीन्स मेन हो, मेज होती है। तो दोस्तों ऐसी चीज़ें हमारी common noun में आती हैं, ऐसी चीज़ें मतलब जिनको हम गिन ना सकते हो, असंख्य रूप में हो, वही हमारी दोस्तों common noun. क्योंकि इन इनमें से ऐसी कोई भी, ऐसा कोई भी व्यक्ति और वस्तु नहीं है जिनको हम गिन सकते हैं, ठीक है। तो दुनिया में ऐसी चीज़ें जिनको हम गिन ना सकते हो, असंख्य रूप में हो, वही, और उनकी जात भी निर्धारित हो, तभी वहाँ पर वो चीज़ common noun कहलाती है, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला तीसरा स्टेप क्या है इसका। तीसरा स्टेप मैं आपको आप बताऊंगा, तीसरा हमारा है material noun. material noun भी बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे भी आप लोग बहुत ध्यान से समझिएगा। material noun का मतलब होता है दोस्तों पदार्थ या धातुवाचक। इसको क्या कहते हैं, पदार्थ या धातुवाचक संज्ञा, ये इसका हिंदी मीन होता है दोस्तों, ठीक है, पदार्थ या धातुवाचक। तो देखिएगा material noun में क्या होता है, ऐसी चीज़ें, देखो पहले तो मैं इसकी ट्रिक बता दूं, जैसे मैंने उसमें बताया आपको ऐसे इसमें बताऊंगा। ऐसी चीज़ें जिनसे कोई दूसरी चीज़ बन जाए वही material noun होता है। जैसे ऐसी दुनिया में कौन सी चीज़ें आप सोचिए जिससे अनेक भिन्न भिन्न प्रकार की चीज़ें बनाई जा सकती हों। जैसे ले लीजिए दूध, दूध क्या होता है? मिल्क। देखो मिल्क ऐसा शब्द है, इससे बहुत प्रकार की चीज़ें दोस्तों बनती हैं। ऐसी कोई चीज़ आप लीजिए जिससे भिन्न भिन्न प्रकार, आप देखिए दूध से क्या क्या बनता है, दूध से हमारा दही भी बनता है, दूध से भिन्न भिन्न प्रकार की मिठाइयाँ भी बनती हैं। तो ऐसी कोई चीज़ जिससे भिन्न भिन्न प्रकार की कई चीज़ें बन जाए वही हमारा material noun होता है। जैसे कह दिया जाए तेल, तेल का मतलब ऑयल, अब ऑयल से देखो बहुत सारी चीज़ें बनती हैं। जैसे कह दिया जाए पानी, पानी, पानी का तो यूज हर एक चीज़ में होता है, तो जैसे वाटर हो गया। और ये तो हमारा हो गया दोस्तों पदार्थों में। जैसे मान लो हमारा हो गया, जैसे गेहूँ ले लीजिए, गेहूँ से देखो बहुत सारी चीज़ें बनती हैं, वीट जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो गेहूँ, चावल, आटा, पानी, तेल, ये जो भी होता है दोस्तों सब material noun है। अब जैसे धातुओं में ले लीजिए, धातुओं में जैसे हमारा आता है सोना, गोल्ड जिसको बोलते हैं। देखो सोने से बहुत सारी चीज़ें, सोना एक ऐसी धातु है जिससे बहुत सारी चीज़ें बनाई जा सकती हैं। तो ऐसी चीज़ जिससे बहुत सारी धातुएँ बनाई, बहुत सारी भिन्न भिन्न प्रकार की चीज़ें बनाई जा सकती हों, वही हमारा material noun होता है। जैसे कह दिया जाए चांदी, देखिए चांदी के बहुत सारे आभूषण बनते हैं, तो वो जो हमारा सिल्वर इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों जो हमारी हैं, ये सब हमारी material noun होती है। ये ऐसी सारी चीज़ें हैं जिनसे हम भिन्न भिन्न प्रकार की बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं। अगला दोस्तों अब हमारा है collective noun. देखिए अब हम जानेंगे collective noun के बारे में कि हमारा ये collective noun क्या होता है। अगला जो प्रकार है वो है collective noun. अगला दोस्तों जो प्रकार है हमारा वो collective noun है। collective noun को दोस्तों हम कहते हैं समूहवाचक। क्या कहते हैं? समूहवाचक संज्ञा। देखो समूहवाचक का मतलब होता है समूह में आपको खुद पता चल रहा है कि एक चीज़ नहीं होगी, बहुत सारी जब चीज़ें हों समूह के रूप में तब वो समूहवाचक संज्ञा होता है। जैसे कह दिया जाए, जैसे कह दिया जाए क्लास, ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जांपल है इसका। क्लास मीन्स दोस्तों होता है कक्षा। तो जो चीज़ समूह में, देखो कक्षा एक लोगों की तो होती नहीं, जब बहुत सारे विद्यार्थी होंगे तभी उसको हम कक्षा कहेंगे। तो जब बहुत सारी चीज़ें एक जगह हों तो वही हमारा collective noun कहलाता है समूह के रूप में। जैसे कह दिया जाए आर्मी, आर्मी मीन्स क्या होती है? सेना। तो एक दो लोगों से तो सेना बनती नहीं है, जब बहुत सारे ढेर सारे लोग समूह में होंगे तभी तो उसको आर्मी बोला जाएगा, सेना बोला जाएगा। जैसे कह दिया जाए फैमिली, जैसे शब्द फैमिली हमारा हो गया, तो फैमिली माने परिवार होता है, तो परिवार एक लोग से मिलकर नहीं बनता, परिवार में कई लोग समूह के रूप में होंगे तभी तो उसको हम परिवार कहेंगे। तो ऐसी चीज़ें हमारी collective noun कहलाती हैं, ठीक है। तो collective noun बहुत ईजी है, जो चीज़ समूह में हो वही हमारा collective noun हो जाता है। अगला हमारा दोस्तों, अगला स्टेप है हमारा क्या आएगा, अगला है हमारा abstract noun. Abstract noun, abstract noun तो बहुत ही ईजी है, इसको हम बोलते हैं हिंदी में भाववाचक। क्या बोलते हैं? भाववाचक संज्ञा। तो देखिए abstract noun की सबसे मैं विशेष चीज़ बता दूं समझने के लिए परिभाषा के तौर में, abstract noun एक ऐसा noun है जिसे हम देख नहीं सकते हैं बिल्कुल भी, जिसे हम देख नहीं सकते हैं। ऐसी चीज़ abstract noun में आती है जिसको हम देख बिल्कुल भी नहीं सकते, बिल्कुल नहीं देख सकते, ये दिखाई नहीं देता abstract noun, जिसे हम चख भी नहीं सकते दोस्तों, चख नहीं सकते, मतलब इसका कोई टेस्ट नहीं होता है। इसके बाद दोस्तों इसे हम केवल क्या कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, बस सिर्फ फीलिंग, इसमें केवल फीलिंग आती है आपको और कुछ नहीं। abstract noun जो होता है उसको ना हम देख सकते हैं, ना महसूस कर सकते हैं, ना तो हम देख सकते हैं, ना चख सकते हैं। इसका कोई रंग रूप भी दोस्तों नहीं होता है कि आप बता दो कि काला है कि पीला है कि नीला है, इसका कोई रंग रूप आकार नहीं होता, ना तो कोई इसका आकार होता है, ठीक है। abstract noun को हम ना तो देख सकते हैं ना चख सकते हैं, मतलब कहने का नाम बता सकते हैं कि ये कैसा मीठा है कि कड़वा है, ना इसका कोई रंग होता है ना कोई इसका आकार होता है, इसको हम केवल महसूस कर सकते हैं दोस्तों। जैसे, जैसे कह दिया जाए ईमानदारी, ये देखिए ये शब्द बहुत ज़्यादा इसमें यूज होता है, इसको हम बोलते हैं ऑनेस्टी। तो ये जो ऑनेस्टी शब्द है दोस्तों ये हमारा abstract noun है, क्योंकि ईमानदारी हम किसी व्यक्ति को देख नहीं सकते हैं, हम किसी व्यक्ति की ईमानदारी को टेस्ट करके नहीं बता सकते हैं कि वो मीठी ईमानदारी है कि खट्टी है, ना तो उसका हम रंग देख सकते हैं कि इसकी ईमानदारी काली है कि गोरी है, ठीक है। ईमानदारी को हम केवल महसूस कर सकते हैं। अगर कोई व्यक्ति आपके सामने है, अगर आपको लग रहा है कि ईमानदार है तो आप केवल महसूस कर सकते हैं कि वो ईमानदार है, समझ गए। आप ये नहीं टेस्ट करके नहीं बता सकते हैं कि अरे यार ये खट्टा ईमानदार है कि मीठा ईमानदार है, कि यार ये काला ईमानदार है कि गोरा ईमानदार है, ना तो हम उसको हम देख भी नहीं सकते, ठीक है। जैसे और एक चीज़ जैसे हो गया बचपन, बचपन शब्द भी बहुत ज़्यादा है, जैसे चाइल्डहुड होता है, ये चाइल्डहुड मीन्स होता है बचपन, तो ये भी दोस्तों हमारा बचपन क्या होता है, इसको भी महसूस किया जाता है। बचपन, जवानी, ये जो होती है ये सब सारी महसूस करने वाली चीज़ें हैं, तो ये भी हमारा होता है, ठीक है। और मैं दोस्तों बता दूं आपको, जिस चीज़ में नेस लग जाए, नेस, नेस अगर किसी चीज़ में लगा हुआ है तो वो abstract noun ही होता है, ठीक है। तो जैसे, जैसे मैं आपको बता दूं, जैसे आपका हो गया काइंडनेस, ठीक है, जैसे काइंडनेस हो गया तो ये भी आपका abstract noun है। जैसे कह दिया जाए आपका बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे इलनेस हो गया, ठीक है, तो ये नेस को ध्यान रखिए आप केवल। अगर किसी शब्द में ये नेस लग जाता है तो दोस्तों वो भी हमारा abstract noun ही होता है। तो दोस्तों कैसा लगा आज का वीडियो आपको? मैंने आपको आज पूरी फुल इन्फॉर्मेशन दी है noun के बारे में जितना भी हो सकता था, और noun के जो प्रकार हैं उनमें जो विशेष चीज़ें आपको आनी चाहिए उसके बारे में जानकारी दी है। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।